हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त एंड होस्ट डॉक्टर राज एक बार फिर अपने चैनल pearlvine gyan में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आपको थंबनेल से क्लियर ही हो गया होगा, आज का जो हमारा टॉपिक है वो सारा का सारा pearlvine की लीगैलिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि pearlvine किस तरह से लीगल वे में लोगों को पैसा देती है और किस तरह से लीगल वे में काम करती है, उसको बहुत ही बारीकी से बताया गया है। तो इसलिए मेरा आपसे अनुरोध है कि आप बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखें।
मौके पे आपको दिखा पा रहा हूँ। वेबसाइट खुद कह रही है कि हम क्राउड फंडिंग है, तो जरा क्राउड फंडिंग समझ लीजिए कि क्राउड फंडिंग किसको कहते हैं। मतलब बहुत सारे लोगों से पैसे इकट्ठे करना किसी सामाजिक कार्य के लिए चंदा कर सकते हैं आप। नवरात्रि, गणेश पूजा, होलिका दहन, भंडारे के लिए भी चंदा करते हैं और लोग तो क्राउड फंडिंग की मदद से पुल का भी निर्माण करते हैं, है ना। फोटो फिल्म भी बनती है, मूवीज भी निर्माण होते हैं। कई सारे क्राउड फंडिंग प्लेटफॉर्म हैं जो आपके लिए पैसा इकट्ठा करते हैं बाकायदा और आपसे उसका कुछ कमीशन लेते हैं, पांच परसेंट दस परसेंट ले सकते हैं। pearlvine प्योरली एक क्राउड फंडिंग प्लेटफॉर्म है। प्लीज इसको अपने मस्तिष्क में डाल लीजिए, नहीं तो आप लोगों को कागज इस जिंदगी में नहीं दिखा पाएंगे। और क्राउड फंडिंग भी कैसा है मैं आपको बिल्कुल नट सेल में बताना चाहता हूं, क्योंकि उसके बाद मैं इसके एप्लीकेशंस पे आऊंगा, क्योंकि बहुत सारे और भी क्वेश्चन आते हैं। तो देखिए, ये एक डोनेशन बेस्ड क्राउड फंडिंग है, आप देख पा रहे हैं। क्राउड फंडिंग चार तरह के होते हैं, मैं आपको बता देता हूं। तो ये आपका डोनेशन बेस्ड क्राउड फंडिंग है और रिवार्ड बेस्ड क्राउड फंडिंग है। इस बात को जान लीजिए। जब वेबसाइट खुद लिख रहा है कि भाई हम क्राउड फंडिंग है, तो फिर आप कंपनी के चक्कर में क्यों पड़ते हैं बहस करने में? आप सीधा बोलिए हाथ जोड़ के कि दोस्त आप मानना है मानिए, हमारे वेबसाइट भी कहती है और क्राउड फंडिंग भारत में पूरी तरह से कानूनी है, that is donation based crowd funding. और आपको एक बात जान के बहुत ताज्जुब होगा कि क्राउड फंडिंग के लिए इस तरह का जो आप रजिस्ट्रेशन ढूंढते हैं ना कंपनी एक्ट में, कंपनी ऑफ रजिस्ट्रार के द्वारा, एनबीएफसी के द्वारा, रिजर्व बैंक के द्वारा, पेमेंट सेटलमेंट एक्ट के द्वारा, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के द्वारा, कोई आवश्यकता ही नहीं है। फिर आप उसको कागज कहाँ से दिखाएंगे? जब आपको ये ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के रूप में नजर आएगा तो निश्चित रूप से आपको कागज दिखाएगा। और आपको जान के मैं आपको एक अच्छी न्यूज दे रहा हूं कि सारी तैयारियां हो चुकी हैं, आपको बाकायदा फुल फ्लेज्ड पूर्ण अवतार में भी नजर आएगा। तब आप बिल्कुल फोल्डर में वो कागज भी लेके चलना। पर फिलहाल के लिए जो कह रहा हूं उसको ध्यान दीजिए कि भारत में पूरे तरीके से donation charity based crowd funding legal है। और pearlvine कई बार कह चुका है कि हम नॉन प्रॉफिटेबल हैं। अच्छा जरा सोचिए, अगर ये प्रॉफिटेबल होता तो मिंट को वापस क्यों कर रहा है लोगों को?
मैं जानना चाहता हूं आप लोगों में से कितने लोगों को पता है कि सिस्टम ने बोला है कि जी आप लोग अपना मिंट वापस करें। मैं हैंड रेज चाहता हूं दोस्तों आपका, ताकि मुझे ये पता चले कि आप लोग भी pearlvine को समझते हैं। कितने लोगों को ये मालूम है कि सिस्टम ने बोला है कि आप लोग अपना मिंट हमको जल्दी से जल्दी बेच दीजिए, और तब मैं बताऊंगा कि आखिर बेचने की जरूरत क्यों पड़ी है। Thank you so much. मैं समझता हूं कि मैं बहुत ही जागरूक लोगों से बात कर रहा हूं। सिस्टम ने मिंट इसलिए आपसे बोला है क्योंकि सिस्टम किसी भी तरह की लायबिलिटी रखना ही नहीं चाहता, और तभी इसने डंके की चोट पे नोटिफिकेशन निकाला। और नोटिफिकेशन में आपने देखा होगा, नोटिफिकेशन में ये कह रहे हैं कि आप अपना जो मिंट है जी वो उसको बेच दीजिए, हम आपको पैसा देने को तैयार हैं। अगर आप लोगों में से किसी ने नहीं देखा है तो मैं आपको एक छोटी सी झलक जरूर दिखाना चाहता हूं। pearlvine का वॉलेट आप सबके पास है, आप उस वॉलेट को खोलेंगे और ये मैंने खोला है, ये देखिए मैंने नोटिफिकेशन निकाला है, कितना अच्छा लाइन लिखा है। चलिए लगे हाथ आपने ये भी देख लिया कि pearlvine पैसा कैसे कमाती है। बहुत लोगों का ये भी क्वेश्चन रहता है, तो आपका उत्तर हर बार मिलता है जब आप ऐप खोलते हैं। सिर्फ आप लोगों को समझा पाए मैं यही चाहता हूं। देखिए ऊपर में एक लाइन लिखा है कि all the respected pearlvine users are hereby informed that due to some reasons the PV Mint will not be able to continue, so it has been decided by the system to completely eliminate the PV Mint very soon because it increases the responsibility of economic obligations and liabilities on the system. Hence, this step is being taken to make the system liability free. Liability free. System किसी भी तरह की लायबिलिटी रखना नहीं चाहता क्योंकि ये क्राउड फंडिंग बेस पे काम करता है। अगर ये पैसा कमाने लगेगा तो फिर इस पे बात आएगी ना कि यार तुम तो मिंट से बहुत कमा रहे हो, या आगे चल के और भी कुछ नया इनकम का सोर्स इनका जनरेट होगा। आज की डेट में वही सारे पैसे आपको रॉयल्टी इनकम में देने को तैयार है। बस आप लेने वाले बनो, क्वार्ट्ज प्लस बेरिल करो अगर आपको पैसा चाहिए तो, क्योंकि सिस्टम दोनों हाथ से आपको देना चाहता है, लायबिलिटी रखना नहीं चाहता। तो सोचिए ना कितना कमाल का सिस्टम है ना, जिसमें हम और आप शामिल हैं। तो बस आपको सिस्टम पे विश्वास रखना है, विश्वास की हद तक। मैं आपको कई बार बोलता हूं कि सिस्टम से मैं बेहद प्यार करता हूं और आपको बताता हूं सोते जगते हमेशा pearlvine मेरे दिमाग में चलता है। और आप सोचें कि pearlvine इतना चलता है मेरे माइंड में कि मैं कहता नहीं हूं कि मेरी मसरूफियत के हर लम्हे में शामिल है तेरी यादें। मैं बिजी भी रहता हूं तो pearlvine को याद करता हूं। मेरी मसरूफियत के हर लम्हे में शामिल है तेरी यादें, सोचो मेरी फुर्सतों का आलम क्या होगा।
तो जब आप बिजी रहें तब भी pearlvine सोचें, थोड़ा तो प्यार करना पड़ेगा आपको, क्योंकि आपको इससे रिटर्न भी तो चाहिए ना। क्योंकि अभी रुपी ड्राइंग अरेंजमेंट पे तो बहुत और रिसर्च किया है मैंने, जो मैं आपको कभी आगे बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले अब बात करता हूं, एक इंपॉर्टेंट है, कई लोग जब आप लोगों को बताते हैं ना कि ऑनलाइन बैंकिंग सिस्टम पे आधारित है, तो लोग आपसे कहेंगे कि अच्छा ऑनलाइन बैंकिंग है, फिर तो एनबीएफसी से कनेक्टेड होगा या रिजर्व बैंक का अप्रूवल होगा। अब हम एक शब्द बोलते हैं और व्यक्ति शब्द को ही पकड़ के क्वेश्चन करता है। विजय पंडित सर कल या परसों फॉलोअप की प्रक्रिया सिखा रहे थे कि आप फॉलोअप करते हैं लोगों को प्लान प्रेजेंट करने के बाद उनके ऑब्जेक्शंस को हैंडल करना, ये जो विशिष्ट प्रक्रिया है इसी को फॉलोअप कहते हैं। दोस्तों कमाल की बात है कि जब आप किसी के पास फॉलोअप के लिए जाते हैं तो आपको सोचना होगा कि आप उसका फॉलोअप कर रहे हैं या वो आपका फॉलोअप कर रहा है। दोनों एक दूसरे को फॉलोअप कर रहे होते हैं। आप करते हैं उसको ज्वाइन करवाने के लिए और वो आपका फॉलोअप करता है ताकि वो ज्वाइन ना हो। समझिएगा इस बात को। तो आपको फॉलोअप करना है और फॉलोअप में आपका जो नॉलेज है ना, वही आपको काम देगा, उन लोगों को अपनी टीम में शामिल करने में आपकी मदद करेगा। और दिक्कत आए तो उसके लिए आप परेशान मत होइएगा। कहते भी हैं कि वो पथ क्या, पथिक सफलता क्या, जिस पथ पर बिखरे शूल न हो, उस नाविक की धैर्य परीक्षा क्या, जब धाराएं प्रतिकूल न हो। मजा ही नहीं आता ना। हमारी टीम में एक सुबोध सर हैं, उन्होंने कहा था हमको कि अगर एक दिन में दो आदमी के पास भी आप जाते हैं और सबके सब आपको हाँ कहने वाले हों तो चौंतीस दिन में चार सौ अट्ठाईस करोड़ लोग आपकी टीम में ज्वाइंट हो जाएंगे। क्या लगता है आपको सब आदमी को हाँ कहना चाहिए क्या? बिल्कुल नहीं। तो मैं बात कर रहा था कि जब आपको लोग कहेंगे कि भाई ये एनबीएफसी में रजिस्टर होना चाहिए, तो चलिए एक बार मैं आपको दोबारा एनबीएफसी क्या होता है उसको समझाता हूँ। इसको बोलते हैं non banking financial company, NBFC. ये भी आरबीआई के अम्ब्रेला में काम करता है। तो इसका डेफिनेशन क्या है इसको जानते हैं। Non banking financial company is a company registered under the Company Act 1956, engaged in the business of loans and advances. Company Act 1956 के तहत ये रजिस्टर्ड होता है, जो लोन और एडवांस में डील करता है। pearlvine से आप लोन लेते हो क्या? खुद ही सोचना, आंसर आपको पता चल जाएगा। pearlvine से आप एडवांस लेते हो क्या? नहीं। Acquisition of shares, stock, bond, debenture, securities issued by government और local authority or other marketable securities of a like nature, leasing, hire purchase, license, insurance business, chit business, but does not include any institute whose principal business is that of agriculture activity. मतलब जब एग्रीकल्चर एक्टिविटी में रहेगा वो इंक्लूड नहीं होता। लेकिन क्या ये हायर परचेज, इंश्योरेंस वगैरह कुछ कर रहे हैं क्या हम लोग?
जवाब आपके मन में आपको पता होना चाहिए। तो जब कोई आदमी आपको एनबीएफसी कहे कि दोस्त non banking financial company NBFC से रजिस्ट्रेशन तो होगा, आप ही तो कह रहे हो बैंकिंग सिस्टम पे आधारित है, चलो नॉन बैंकिंग भी है तो एनबीएफसी का रजिस्ट्रेशन दिखाओ, कागज दिखाओ। अच्छा, लोगों को ना कागज देखने की बड़ी पुरानी आदत है, 94 से कागज देख रहे हैं। एक दमन से नितेश अग्रवाल आया था, बड़े बड़े ऑफिस दिखा के, बड़े बड़े कागज दिखा के आया था, बड़े शोरूम, बड़ी मर्सिडीज, बड़ा बीएमडब्ल्यू, सब कुछ दिखाया और कागज दिखा के करीब करीब ढाई तीन किलो सरकारी कागज लेके आया था वो, आरएमसीएल वाला भाग गया ना। कागज देखने की पुरानी आदत है लोगों को। दोस्तों आपको कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। तो एनबीएफसी आपका pearlvine क्यों होगा, इस बात को आप समझ गए होंगे, मैं उम्मीद करता हूं। अब आगे बढ़ते हैं। pearlvine को एनबीएफसी से रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं है। मैं आखिरी कुछ मिनट में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में जितने भी पीएसओ ऑपरेट होते हैं उस पे ले चलता हूं। पीएसओ बोलते हैं पेमेंट सर्विस ऑपरेटर को, जो आप गूगल पे, फोन पे और मोबीक्विक, फ्री रिचार्ज, बहुत सारे पेटीएम दुनिया भर के हैं, आप जानते हैं। करीब करीब मुझे जो पता चला है करीब ढाई सौ हैं ये। कुछ लोगों का नाम ही नहीं, कुछ का नाम नहीं पता होगा आपको, पर ये क्या है और pearlvine उससे क्या अलग है। देखिए, पेटीएम आपने इंस्टॉल क्यों किया था, इसका कारण आपको पता है। जब नोटबंदी हुई 2016 में, आपको ध्यान होगा, तो अचानक से लोग पेटीएम पे आ गए और पेटीएम ने उसके बाद जम के सब्सक्राइबर्स बनाए और करीब करीब 320 मिलियन, करीब करीब 32 मिलियन सब्सक्राइबर हैं पेटीएम के, 3.2 करोड़ यूजर्स हैं। और पेटीएम ने छोटा सा एक सॉफ्टवेयर बेस्ड सिस्टम था, आज कंपनी का रूप ले लिया, आज पेटीएम बैंक बन चुका है। उसको हमने और आपने रईस बनाया। क्या जब लोग पेटीएम धराधर इंस्टॉल कर रहे थे मोबाइल एप्लीकेशन में और किसी ने आपसे भी कहा, अरे तुम्हारे पास पेटीएम नहीं है क्या? नहीं नहीं अभी इंस्टॉल करता हूँ। कितना देर लगाया था आपने पेटीएम इंस्टॉल करने में? कितनी बार सोचा था पेटीएम कहाँ से रजिस्टर्ड है? कितनी बार आपने देखा कि आरबीआई से अप्रूवल है कि नहीं है? मैं दावा दे रहा हूं आप लोगों में से भी बहुत कम को आज तक पेटीएम का रजिस्ट्रेशन आपने देखा होगा। मैंने देखा है पेटीएम का रजिस्ट्रेशन, इसलिए मैं कुछ बोल पा रहा हूं। ये जितने भी पेमेंट सर्विस ऑपरेटर्स हैं ना, वो एक एक्ट के तहत गवर्न होते हैं जिसको बोलते हैं पीएसएसए। पीएसएसए मैंने ऊपर नाम भी लिखा हुआ है, payment and systems settlement act 2007। इसके तहत ये रजिस्ट्रेशन होता है। आपको जान के ताजुब होगा, जिस पेटीएम को आप भारत का समझ रहे हैं ना, उसमें भी जैकमा अलीबाबा डॉट कॉम वाला जो है उसका 40% शेयर है, चाइनीज है। हम और आप इस्तेमाल तो कर ही रहे हैं ना।
फोन पे के बारे में जानकर ताज्जुब होगा कि वो कहाँ से रन कर रही है। पर हम और आप क्या है ना, भारत में ना शीप फैक्टर, भेड़ चाल बोलते हैं, शीप फैक्टर बहुत कामयाब होता है। पाँच लोगों ने पेटीएम इंस्टॉल किया और हमको बोला और हम भी कर लेते हैं। ये पेटीएम हो चाहे फोन पे हो, गूगल पे हो। अच्छा, गूगल पे के बारे में खास बात बताता हूँ। गूगल पे ने अभी हाई कोर्ट में एक एफिडेविट फाइल किया है जिसमें उन्होंने बताया है कि हमको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की अप्रूवल नहीं चाहिए। और कमाल की बात है कि आरबीआई ने भी यही बात लिखी सुप्रीम कोर्ट में, ठीक कह रहे हैं गूगल पे वालों को हमारा अप्रूवल नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि गूगल पे टीपीएपी है, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन प्रोवाइडर है। जरा सोचिए, गूगल पे को भी आरबीआई के अप्रूवल नहीं चाहिए। अब pearlvine की बात करते हैं, क्योंकि मैं रिलेट करता हूं चीजों को। फोन पे हो चाहे पेटीएम हो चाहे गूगल पे हो, इन सब में यूपीआई है, वीपीए बोलते हैं, वर्चुअल पेमेंट एड्रेस। क्या अभी आप यूपीआई से पेमेंट करते हो क्या pearlvine में? pearlvine तो एक ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे आधारित है, जो पीयर टू पीयर टेक्नोलॉजी कह लीजिए, पीयर टू पीयर ट्रांसफर करता है बिना किसी मिडलमैन के। ना तो कोई यूपीआई करते हैं, ना तो किसी के बैंक अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफर कर रहे हैं यूपीआई के माध्यम से। फिर आप पेटीएम से और फोन पे से और गूगल पे से तुलना कैसे कर सकते हैं? इसका मतलब आपका कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं है। तो दोस्तों, जिस दिन भी आपको यहाँ पे यूपीआई नजर आने लगे, वीपीए नजर आने लगे, तब आप मानिए कि हाँ अब इसको जरूरत है, और तब ढूंढना शुरू कीजिएगा। देखिए, pearlvine जैसे सिस्टम में आप आ चुके हैं, बहुत ऊंची उड़ान के लिए तैयार हो जाइए। मैं सीधा कहता हूँ, हमारे मनदीप सर है ना, वो कई बार बोलते हैं कि ये फ्लाइट का सफर है, इसको आप ट्रेन का, साइकिल का सफर मत मानिए, ऊंची उड़ान के लिए तैयार होइए। और तब मैं कहता हूं कि जब हौसला बना लिया ऊंची उड़ान का, फिर देखना फजूल है कद आसमान का। आपको आगे ही आगे बढ़ना है। थोड़ा सा एक आखिरी लाइन और बोलता हूं, क्योंकि क्या है कि लीगलिटी में अगर घुसेंगे ना तो अथाह है, कानून बहुत सारे हैं आपको बताने के लिए। मैं आपको एक आखिरी चीज और बताता हूं और होप करता हूं कि आप ये जो मैं आपको सिस्टम बताता हूं, आप आरबीआई में जाएंगे तो मैंने लास्ट टाइम भी बताया था कि भारत में जितने भी मास्टर ट्रांजैक्शंस वाले हैं, मास्टर डायरेक्शन दिया है आरबीआई ने एक्सचेंजर्स को, जो नॉन रेजिडेंट एक्सचेंज हाउस हैं, जिनका वेस्ट्रो अकाउंट मेंटेन होता है, चूंकि आपके जो एएमसी हैं, ऑथराइज्ड मनी चेंजर बोलते हैं उसको, वो भी इसी के तहत गवर्न होते हैं। तो आप इसका जब डायरेक्शन पढ़ेंगे ना तो एक कमाल की बात आपको दिखेगी कि इसमें इन्होंने परमिटेड ट्रांजैक्शंस में पढ़ना चाहता हूं कि इसमें ये लिखा है कि, कि Drawing arrangements with exchange houses, आप पॉइंट नंबर चार पढ़िएगा, are primarily designed to channel cross border inward personal remittances under no circumstances. ये देखिए बोल्ड किया हुआ है, under no circumstances donations contributions to charitable institutions should be routed through the exchange houses. अब एक्सचेंज से पैसा आता है तभी तो pearlvine भी आपको कई बार बोल चुकी है। अगर आपने वेबसाइट को पढ़ा है ढंग से तो आपने देखा होगा कि pearlvine भी आपको कई बार लिखा है। देखिए मैंने इसको कॉपी करके पेस्ट भी किया था कि pearlvine भी, देखिए ये pearlvine की साइट से मैंने उठाया हुआ है और इसमें जो मैं आपको परमिटेड ट्रांजैक्शंस का एक नीचे आई पॉइंट पे दिख रहा होगा आपको, drawing arrangements with exchange houses are primarily designed to channel cross border inward personal remittances. Under no circumstances donations, contributions to charitable institutions should be routed through the exchange houses. Same to same उठा के pearlvine वेबसाइट पे भी डालता है, क्योंकि एक्सचेंजर के थ्रू हम पैसा देते हैं। तो इतनी तो क्लैरिटी है pearlvine में, आपको चाहिए क्या दोस्तों? सिर्फ अपने आप को अपग्रेड करने की जरूरत है। मैं बोलता हूं ना, खुद को अपग्रेड कीजिए। आपको मैं एक आखिरी चीज में ये फोटो दिखा रहा हूं, I hope कि आपको मेरे स्क्रीन अच्छे से नजर आती है। 2009 में फिल्मों की शूट होती थी ना, ये कैमरामैन और ये जो कैमरा है बड़ा सा वो भी देख पा रहे हैं, हेलीकॉप्टर पे खड़े होके वो शूट करता था। 2019 आते आते दोस्तों ड्रोन आ गया और इस कैमरामैन का भी नौकरी गया, उस पायलट का भी जॉब चला गया। तो अगर आप खुद को अपग्रेड नहीं करेंगे, खुद को नहीं पढ़ेंगे, आगे नहीं बढ़ेंगे, तो आपकी हालत भी उसी हेलीकॉप्टर की तरह होगी और इस कैमरामैन की तरह होगी जो अपना जॉब कब खो देंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। देखिए सर, दो तरीके हैं आपको बदलने के। एक, या तो आप समय के साथ खुद को बदल लें जिससे आप लाइफ में मान सम्मान पैसा सब कुछ पाएंगे, और दूसरा, समय आपको बदल दे। दोस्तों बदलना तो पड़ेगा। दूसरा, समय आपको बदल दे, पर दिक्कत यह है कि जब आपको समय बदलेगा ना तो आपको बहुत तकलीफ होगी, बहुत कष्ट होगा। इसलिए अच्छा है कि अभी से ही अपने आप को अपग्रेड करें। और दोस्तों इसी नोट पे मैं कुछ दिल की बात करता हूँ। मैं हमेशा बोलता हूँ ना, pearlvine से मोहब्बत होनी चाहिए और एक तरफा मोहब्बत तो बिल्कुल नहीं। pearlvine तो देने को तैयार है, pearlvine से आप भी मोहब्बत करें, उस पर शक नहीं करें। जब इस सिस्टम में आ ही गए हैं तो फिर इस पर शक क्यों करना, फिर तो इससे दिल से करना है ना।
और तीन चार बातें कहूँगा, लोग pearlvine करने लगते हैं तो लोग ताना भी देने लगते हैं। तो हमारे विवेक जी ने बड़ी अच्छी लाइन मुझे भेजी थी, हमारी टीम के हैं, कि मत परवाह कर जो आज देते हैं ताना, झुक जाएंगे ये सर जब आएगा तेरा जमाना। लहरें बन जाए तूफान, कश्ती का काम है बहना, कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना। pearlvine से आप प्यार करें, pearlvine आपको बहुत कुछ देगा। मैं तो बार बार कहता हूं, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ टिकने के पैसे हैं, टिकने के पैसे। अगर आप pearlvine में टिक गए तब भी पैसे हैं। और pearlvine से आप प्यार करें, जब आप परेशान होते हैं उस समय ध्यान रखें। और आपके लिए दो लाइन कहता हूं, जो लोग कभी-कभी अकेला महसूस करते हैं ना खुद को कि यार मेरा काम नहीं हो रहा, आप लोगों में से बहुत लोग होंगे जिनको लगता है मेरी टीम में काम नहीं हो रहा, टीम सो गई। आप खुद को आगे बढ़ाएंगे। हमारे गुरुजी कहते हैं कि जब राजधानी ट्रेन चलती है ना तो पीछे पीछे धूल मिट्टी कंकड़ पत्थर सब उड़ने लगते हैं। तो आप अपने आप को राजधानी एक्सप्रेस बनाइए, आपकी टीम अपने आप धीरे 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 आपके पीछे पीछे चलेगी, क्योंकि monkey see monkey do, we all know that. तो आपको ही उनके लिए एक गाइड बनना पड़ेगा। और आपके लिए तो एक बात जरूर कहता हूं, अगर काम नहीं होता कि तू उदास मत हुआ कर इन हजारों के बीच, आखिर चांद भी तो तन्हा है इन सितारों के बीच। तो आप सब चांद हो सर, अपने बिजनेस को आप ग्रो कर पाएंगे, मुझे उम्मीद है। और pearlvine से तो मैं बहुत प्यार करता हूं। और आखिरी दो लाइन कह के मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा, क्योंकि मेरी मोहब्बत है दोस्तों, मैं pearlvine से बहुत प्यार करता हूं। मेरे पास बहुत काम रहता है ऑफिस में भी, लेकिन इतना कहता हूं कि मैं जब मर जाऊं तो मेरी अलग पहचान लिख देना। क्योंकि मैं इमोशनली अटैच हूं pearlvine के साथ, तो ये बात मेरे दिल से निकलती है कि मैं जब मर जाऊं तो मेरी अलग पहचान लिख देना, लहू से मेरी पेशानी पर pearlvine का नाम लिख देना, pearlvine का नाम लिख देना। Thank you so much, सभी को धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।